नमस्कार बहुत स्वागत है आपका चैत्रमा के सुक्लपक्ष की पुर्णिमा को हनमान जैन्ती या फिर बजरंग बली के जन्मोत सब के रूप में मनाने का बिधान है इस दिन हनमान जी की विशेश पूजा अराधना की जाती है ताकि जीवन के बड़े से बड़े संकट तो इस दिन की महिमा बहुत है पवित्र नदी सरोवर में डूपकी लगाने का दिन है आस्था की डूपकी अर्ड़ो नमक का महा प्रयोग बताएंगे तो असनान दान की पुर्णिमा है और एक छोटा सा प्रयोग नमक का जीवन की मुश्किल से मुश्किल हालातों से आपक नमक के छोटे चोटे प्रयोग बताएंगे जो आपके जीवन की हर प्रिसानियों को दूर करेगा लेकिन घर के किस कोने में नमक रखें कि जीवन की मुश्किले चल्दी खत्म हो जाए आपकी जो मुश्किल परेसानियों से भरा वक्त है वो जल्दी खत्म हो जाए तो चली जानते हैं नमक क्या क्या कर सकता है देखिए नमक वैसे तो हर किसी के घर में है और अगर दाल या सबजी में नमक ज्यादा हो जाए तो नुकसान भी करता है और कम हो जाए तो भी खाने का स्वाद गरबर कर देता है वैसे नमक हमारी आयू को बढ़ाता है और नमक ही आयू को घटाता है यानि कि नमक ज्यादा होना सही नहीं है तो कम भी होना सही नहीं है लेकिन आज जो हम प्रियोग पताएंगे देखें नमक बहुत तरीके का होता है जैसे सेंधा नमक समुद्री नमक काला नमक सामाने नमक और नमक को चंद्रमा और सुक्र दोनों से ही जोड़ कर जोतिस में देखा जाता है वैसे तो कुछ विद्वान ये भी कहते हैं यानि कि जोतिस साथ में भी वर्णन आता है कि नमक राहू का प्रतीक है तो चलिए जानते हैं कैसे अपने राहू, चंद्रमा और सुक्र को आप बैलेंस करें कि आपके जीवन में आकस्मिक बाधाएं भी नहीं आए और आपको सुक, बैभव, यस, मान, समान भी मिले स्वास्त अच्छा रहे, टेंसन ना हो देखिए जोतिस्क में चुकि नमक को चंद्रमा और सुक्र का परदीन माना जाता है और नमक को यदि आप किसी स्टील या लोहे के बरतन में रखते हैं तो यहाँ पर चंद्रमा और सनी का मिलन हो जाएगा सनी का जो धातू है वो है स्टील और लोहा तो क्या होगा चंडर्मा और सनी के मिलन से 20 योग बनता है अब यह योग रोग और सोक का कारन हो जाता है इसलिए भूल कर भी नमक स्टील के बरतन में या लोहे में ना रखे नमक को प्लास्टिक में भी नहीं रखना चाहिए हाँ अगर आपको रखना है तो कांच के बरतन में नमक रखें इससे बुरासर भी नहीं पड़ेगा और सुक्चैन बढ़ेगा अमोमन बोला जाता है कि नमक गिरना नहीं चाहिए पर दो दिन गिरे बार-बार गिर रहा है तो फिर आप समल जाएए और फिर आपको इन मुश्किलों से बाहर निकलने के रास्ते भी ढूंडने होंगे तो भोजन बनाते समय कई बार क्या होता है आप नमक डालते हैं चक लेते हैं देखें कैसा हुआ भोजन कैसे बना है नमक सही है नहीं एक तो आपके किचन में वैसे तो बहुत साई लोग भोजन चकते हैं लेकिन पवित्रता घड़ जाती है आपके खाने की और जब आप किसी भी भोजन को बार बार ऐसे करके जुठाते हैं तो दैता भी आ जाती है इसलिए अगर नमक कम है तो बाद में डालिएगा लेकिन खाना जब भी आप बनाते हैं रोटी है चावल है तो थोड़ा सा खाना आपके घर के आसपस गाया है तो देया ये नहीं तो हलका सा आप तोड़ कर हटा दे सीधे सीधे हाथ से कभी भी भूल कर भी किसी को नमक मत दीजिएगा वरना रिस्ते खराब होते हैं चाहे वो नमक का पैकेट ही क्यों ना हो आप रख दीजिए सामने वाला बैक्ति उठा लेगा क्योंकि आपके संबंद भी गरबर होंगे औ और साथ ही नमक हाथो हाथ देने से आपके जो रिस्तों में प्रेम है गर्माहाट है वो समाप्त हो जाता है तो आईए जानते हैं अगर आपको सुखी रहना है तो कुछ बातों का ध्यान रखिए गुरुबार का दिन छोड़ कर हर दिन आप या तो नमक मिलेवे पानी से या फिर फिटकरी मिलेवे पानी से ही घर में पोचा लगवाए बहुत सारे लोग बोलते हैं नमक मिलेवे पानी से हम नहीं लगाना चाहते कोई बात नहीं आप फिटकरी मिलेवे पानी से ही पोचा कर सकते हैं इससे सकात्मकता बनी रहती है और जैसे कि नमक और फिटकरी है निगेटिव एनर्जी को सोकता है और जब आप हल्दी का चीटा डाल देंगे तो वह उसी तरह से हल्दी भी नकात्मक उर्जाओं को बरकत होने लगती है मालक्षमी के आने का मार्ग खुल जाता है इस ग्लास में पानी भरें तीन भाग तीन भाग यानि फुल नहीं करना है आपको और उसमें एक चम्मच नमक डाल दें वही नमक जो आप खाने में यूज करते हैं ठीक है अब इस नमक मिलेवे पानी को घर के दक्षिन पस्चिन डिसा में कहीं भी रगतें संबब हो तो इ किदर से उधर आप एक लाइन खीज दें इससे आपके घर में एक तो नकात्मा उड़ जाएं नहीं आएगी दूसरा खुसियां बढ़ने लगेगी जब लगे कि पानी सूख रहा है तब उसमें पानी डाल सकते हैं और हर महिने या दो महिने में इसको चेंज कीजिए पुर कोई किसीने आवास दिया या रात में सोते हैं तो लगता आपके घर में ओर भी कोई रहता है कमाम तरह कि परिसानिया मुस्किले हैं इसका मतलब किसीने कुछ तब यासे में एक काज की कटोरीं ले लें कि मेंच कील लएक्भीया चोंटी बढ़णी है तो यह घ्लास अपकंध भी ले सकते हया अब इसमें मुथ 2 ले सकते हैं अब इस काटोरी को एक चमच दो चमच डाल दे और बात्रूम में रख दे कहीं भी उपर में उठा कर रख दे और इस उपाए से बात्रूम की जितनी भी निगडिवटी है क्योंकि सबसे ज्यादा नकारत्मक उठ जा तो बात्रूम में ही होता है तो वो समाप्थ हो जाएगी और हर सब्ध या हर मेहएने सब्ध हमने इसलिए कहा क्योंकि बात्रूम के ही नहीं आपके पूरा घर का वास दोस्दूर हो जाता है अगर किसी कारण बस आप कई बर क्या होता है ना आपके घर परिवार में बहुत परिशानी है टिंसन है घर में भारी पंसा लगता है, बेवज़े जगले लड़ाई, धन की मुस्किलें, लोग बिमार रहने लगे हैं, तब एक छोटा सा काम कीजिए, अपने डाइनिंग एरिया में एक नमक की डली या फिर आप वैसे फिटकरी भी रख सकते हैं, आप कहीं भी छुपा कर रख दें तो आने जाने बाले लोगों के अंदर जो नकात्मक चीजे होंगी, वो ये फिटकरी या नमक सूख लेगा, नमक भी रख सकते हैं, अगर आपको खड़ा नमक मिल जाता है, तो कई बार बच्चे जल्दी बिमार हो जाते हैं, या किसी की नजर लग गई, एक दम से खेल रह बच्चे के ऊपर से उल्टा तीन बार या पांच बार वार ले और इसको बेसिन में नमक को पानी के सहारे डाल दे, तो इससे क्या होगा ना आपके बच्चे की नजर उतर जाएगी, अब आपके घर में कोई हैं, जो लंबे समय से बीमार हैं, या बार बार बीमार हो जाते तब क्या करेंगे तब एक काच की कटोरी में ही याद रखिए हर जगर नमक काच में ही यूज करना है वैसे आपकी प्लास्टिक का भी यूज कर सकते पर कहाँ ज्यादा अच्छा है तो काच के बरतन में जो बेकती बीमार है उनके सिराहने बेड के नीचे आप नमक रख दे और ज्यादा बीमार हैं तो रोज चेंज करें अगर कम बीमार हैं हलकी फुलकी चीजे लगी रहती है तब हर सब्ता इसको फ्लस करते रहें पुराना वाला नमक और फ्रेस नमक रख दें देखिएगा उनका स्वास्त जल्दी ठीक हो जाएगा तो अब हम एक अंत में आपक में थोड़ा थोड़ा नमक लेने कुछ देर बैठिए आराम से बैठ जाएए आंखे बंद कीजिए थोड़ा से रिलैक्स होईए लंबी लंबी सांसे चोड़िए और फिर जब लगे कि मन सांथ हो रहा है तब इस नमक को आप पानी के सहारे बहादेवास वेसिन में इतर द बरतन में रखकर चार-पांच लॉंग रखकर रख दें लेकिन इसको ढखिएगा मत खुला रखेगा ढखने से फिर आपको उतने प्रफाव नहीं मिलेंगे जो नकात्मक चीज़ें वो नमक सोखेगा और जो सकात्मक चीज़ें उसको लॉंग और बढ़ाएगा तो धन की म सालेंगे इसको ढखना नहीं है और अगर बीमारियां बहुत परिसान करें तपसीराने में ही रखना है आपको वैसे नमक को थोड़ा कमी खाईए ज्यादा नमक मत खाईए और आप चाहें तो सेंधा नमक का परियोग खाना खाने में कर सकते हैं इससे बीमारिया थोड़ी क कम परिसान करती है ठीक है अगर आपके और तर्फ दश्मी में खाना और आपको या मंगल आपका कुंड़ि परिसान नहीं करता कर चाहिज। तब नहाने के पानी में एक चुटकी नमक डाल करना है वैसे बच्चों को भी आप नहाने नहाते समय नमक डाल के नहलाईएगा तो उनको नजर नहीं लगती है और यह सब प्रियोग आप अन्य दिनों में भी कर सकते हैं असा नहीं है कि सिर्फ पुनिमातिति कोई करना आप अन्य दिनों में भी कर सकते हैं लेकिन इस्तिति के दिन करते हैं तो इसके फ़ल आपको ज्यादा मिलते हैं